एक नए वीडियो में आप सबका स्वागत है। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि हर इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे।
सीजी बोर्ड की ट्वेल्थ क्लास की परीक्षाएँ जो थी वो काफ़ी संशय में थी कि किस प्रकार से आपका जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट होगा। और आपको बता दें विद्यार्थीगण की जो आपकी एग्ज़ाम होगा उसके लिए जो सीजी बोर्ड है माध्यमिक शिक्षा मंडल उसकी ओर से एक प्रेस विज्ञप्ति किया गया है, जिसमें बताया गया है कि आपकी जो परीक्षाएँ होगी वो ऑनलाइन मोड से होगी। अभी जो क्लियर जो आपका टाइम टेबल है वो जारी नहीं किया गया है, लेकिन ऑनलाइन परीक्षा से संबंधित आपको सूचना जारी किया गया है। स्क्रीन पे आप देख रहे होंगे जो यहाँ पे नोटिस जारी किया गया है छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर के द्वारा। यहाँ पे इस चीज़ से क्लियर होता है इस नोटिफिकेशन से कि आपका जो परीक्षा होगा सभी कक्षा यानी कि ट्वेल्थ के सभी सब्जेक्ट का ऑनलाइन मोड से ही होंगे। यहाँ पे सबसे पहले जो आपका पॉइंट दिया गया है कि छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल की हायर सेकेंडरी परीक्षा 2020-21 का आयोजन कोविड 19 की परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए निम्नलिखित पद्धति से कराने का निर्णय लिया गया है। यानी कि माध्यमिक शिक्षा मंडल की बैठक से यह निर्णय लिया गया है कि आपकी एग्ज़ाम किस प्रकार से होगा। यहाँ पे सबसे पहला जो पॉइंट है वो परीक्षार्थियों को निर्धारित केंद्रों से उनके द्वारा चुने गए विषयों के प्रश्न पत्र एवं उत्तर पुस्तिकाएँ दिनांक एक छः दो हज़ार इक्कीस से दिनांक पाँच छः दो हज़ार इक्कीस तक वितरित की जाएगी। यानी कि आपको जो आंसर शीट है और साथ ही क्वेश्चन पेपर वो आपके एग्ज़ाम सेंटर यानी कि आपने जहाँ से फॉर्म फिल किया है वहाँ एक जून 2021 से पाँच छः दो हज़ार इक्कीस तक आपको आंसर शीट और क्वेश्चन पेपर दिए जाएंगे। उसके बाद क्या करना है आपको, जो परीक्षार्थी उत्तर पुस्तिका प्राप्त करने के पश्चात उत्तर लिखकर यानी कि आपको क्वेश्चन पेपर भी दे दिए जाएंगे, आंसर शीट भी दे दिए जाएंगे। तो जिस दिन आप अपना क्वेश्चन पेपर ले जा रहे हैं उसके पाँच दिन की समय सीमा में अपने निर्धारित केंद्र में वापस जहां से आपने आंसर शीट लिया वहीं पे आपको फिर से पाँच दिन के अंदर में आपने लिखे हुए आंसर शीट को आपको जमा करना होगा, ठीक है। और यदि आप दिए हुए डेट में यानी कि पाँच दिन के अंदर में जमा नहीं करते हैं तो आपको एब्सेंट माना जाएगा और साथ ही आपको फेल भी किया जाएगा। तो दिए हुए डेट में आप विशेष ध्यान रखेंगे कि पाँच दिनों के अंदर में आपकी जो आंसर शीट है वो जमा रह सके। और इस बीच जो एक छः दो हज़ार इक्कीस है और पाँच छः दो हज़ार इक्कीस उसके बाद जो आपका नेक्स्ट पाँच दिन रहेगा जिसमें आपको आंसर शीट लिख कर जमा करना है, तो वहाँ पे यदि किसी दिन सरकारी गवर्नमेंट छुट्टी भी होती है तो उस दिन आपका जो एग्ज़ाम सेंटर है, जो परीक्षा की सेंटर है जहाँ से आपने आंसर शीट लिया वो खुले रहेंगे। आप कार्यालयीन समय में अपने आंसर शीट ले जा सकते हैं, वह जमा करने के लिए भी वहाँ पे जा सकते हैं। जो परीक्षार्थी हैं यानी कि आप स्टूडेंट लोग जो आंसर शीट है उसको स्वयं के द्वारा लिखेंगे, किसी अन्य की हैंड राइटिंग उसमें नहीं होनी चाहिए, अन्यथा आपको फेल कर दिया जाएगा। साथ ही उत्तर पुस्तिका के जो प्रथम पेज रहेगा उसको उसकी जो समस्त इन्फॉर्मेशन है, रोल नंबर, सब्जेक्ट और सब्जेक्ट को साथ ही सिग्नेचर और दिनांक करना आपको इम्पोर्टेंट रहेगा और उसको सही सही जानकारी आपको फिल करना है। साथ ही उत्तर पुस्तिका जमा करते समय आपको वहाँ पे एक आ, आ, अटेंडेंस सीट दिया जाएगा, उसमें आपको सिग्नेचर करना बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, तभी आपको वहाँ पे उपस्थित माना जाएगा। और छात्र के द्वारा जितनी उत्तर पुस्तिकाएँ आपने प्राप्त की है उतनी ही, जैसे कि आपके जितने सब्जेक्ट हैं उतनी उत्तर पुस्तिकाएँ आपको दी जाएंगी और उतने ही उत्तर पुस्तिकाएँ आपको जमा करना होगा। यदि आपने किसी उत्तर पुस्तिका को ब्लैंक किया है, यानी कि उस आंसर शीट को लिख नहीं पाए हैं, खाली है, तो भी से आपको वो अपना आंसर शीट जमा करना होगा, ठीक है। और परीक्षार्थियों की उत्तर पुस्तिका निर्धारित परीक्षा केंद्र में जो ऑफिशियल समय है वहाँ पे स्वयं जाकर जमा करना है। आपको डाक या पोस्ट से आप जो आंसर शीट है उसको भेजना नहीं है, यानी कि स्वयं उपस्थित होकर के आपको एग्ज़ाम सेंटर में जो आपकी आंसर शीट है वो जमा करनी है। ऐसा क्यों? क्योंकि आपको वहाँ पे जो अटेंडेंस शीट है वहाँ पे सिग्नेचर करना होगा, ठीक है। और परीक्षार्थी जो है वो परीक्षा केंद्र के प्रश्न पत्र में उत्तर पुस्तिका ले जाते समय एवं जमा करते समय आपको मास्क लगाकर वहाँ पे जाना है। साथ ही कोविड नाइन्टीन के नियमों का पालन करते हुए अपने आंसर शीट को ले जाना है और जमा करना है। तो अभी तक यहाँ पे सीजी बोर्ड के द्वारा इतनी ही इन्फॉर्मेशन दी गई है आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड। आगे टाइम टेबल जल्द ही आपकी जारी कर दी जाएगी और यहाँ पे बाकी की इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही जो बेल आइकॉन है उसको प्रेस करके रखें ताकि जैसे भी कोई और नोटिस आती है तो उसकी नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल सके और टाइम रहते आपको वो इन्फॉर्मेशन पता चल सके। तो जैसे ही आपकी टाइम टेबल आती है या एग्ज़ाम से रिलेटेड कोई और इन्फॉर्मेशन दी जाती है तो हम अपने चैनल के माध्यम से आप तक इन्फॉर्मेशन ज़रूर पहुंचाएंगे। और यदि इनमें से किसी भी तरह से कोई कंफ्यूजन हो, आपको समझ नहीं आया होगा, कोई पॉइंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो वीडियो लाइक करें। साथ ही यदि आप नए हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हर इन्फॉर्मेशन आपको समय रहते मिलती रहे।